Friends, welcome back my channel educational rkpoint। जैसा कि आप देख सकते हैं कि लॉकडाउन में तो आप लोग को बहुत ही मस्ती हो रहा है, कोई बात नहीं, कीजिए मस्ती। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी, जब लॉकडाउन खत्म हो जाएगा, एट ए टाइम ये खत्म होगा, अभी नहीं, तो आपके सर पे अचानक से अगर एग्जाम आ गया तो आप क्या करोगे। इसलिए लॉकडाउन के सब मस्ती के अंतर्गत आप थोड़े बहुत पढ़ा भी करो। मैं देखती हूँ कि बहुत लोगों ने पढ़ना छोड़ दिया है। तो चलिए आइए हम स्टार्ट करें ताकि आपका भी रुचि बना रहे पढ़ाई में। तो कुछ कुछ छोटे मोटे क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को आप रिवीजन करते रहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इसमें ढूंढना है, सेम मीनिंग ढूंढना है, बेस्ट एक्सप्रेस। देखिए कभी कभी आपको मैं एक बात बता दूँ, बेस्ट एक्सप्रेस कहीं लिखा रहेगा, कहीं साइनोनिम्स लिखा रहेगा और कहीं और बेस्ट एक्सप्रेस वगैरह रहेगा, साइनो रहेगा, एंटो रहेगा। तो आप बेस्ट एक्सप्रेस जब भी लिखा रहे अगर इस टाइप का वर्ड, तो वो साइनोनिम्स होता है। क्या होता है? साइनोनिम। तो इसमें क्या ढूंढना है हमें? साइनो, यानी कि इसके समान का अंतर कौन सा है। तो चलिए आइए आपका वर्ड देखते हैं कि कितना आप सही कर पाते हैं। तो आप हमारे वीडियो को पॉज करके और अपना आंसर दीजिएगा, देन तब वीडियो को आगे बढ़ाइएगा। तो चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा इम्प्लाई। इम्प्लाई मीन्स क्या होता है? आपकी वोकैब बहुत ही अच्छी रहनी चाहिए, मैंने कितनी बार कहा है, इसलिए अपनी वोकैब वोकैब का आपसे, जैसे कि मैं कोई भी ये वर्ड्स देती हूँ, ये फोर वर्ड्स अगर आपको बहुत ही ज़्यादा आप लिखती हैं, अच्छा व्हाट्सएप पर टाइपिंग करती ही होंगी, उससे बेटर है कि यहाँ पे कीजिए टाइपिंग हमारे कमेंट बॉक्स में, और वहाँ पे उन सब वर्ड का हिंदी लिखिए, इससे आपका, या साइनो लिखिए दो चार, उससे कुछ मिलते जुलते साइनो लिखिए, इससे आपकी वर्ड की वोकैब बहुत ही अच्छी होगी। वरना कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो आप व्हाट्सएप पे ना समय देकर, फेसबुक पे ना समय देकर यहाँ लिखा करो, ताकि दुनिया के लोग भी देखेंगे। वैसे बहुत लड़कियाँ लिखती हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं नाम तो ज्योत्सना सिंह का लिखूँ, ज्योत्सना सिंह का ही लूँगी, बहुत ही प्यारी लड़की और बहुत लिखती है। तो चलिए अब बहुत हुआ, स्टार्ट करते हैं। इम्प्लाई, इम्प्लाई मीन्स क्या होता है? चलिए आई होप कि आपके दिमाग में आंसर क्लिक कर गया होगा। तो मैं बताती हूँ इम्प्लाई मीन्स क्या होता है। तो एम्प्लॉय मीन्स होता है, इम्प्लाई मीन्स होता है संकेत देना। तो इसका क्या होगा? कंप्लाई, क्या, कॉन्नोट, कंक्लूड, कंफर्म, क्या होना चाहिए? तो चलिए कंफर्म तो आपको पता ही है, कंफर्म मीन्स क्या होता है। कंफर्म मतलब किसी भी चीज को क्या करना, कंफर्म करना। कॉम्प्लाई का मतलब होता है अनुपालन। क्या होता है? अनुपालन। और फिर कंक्लूड मतलब क्या होता है? निष्कर्ष निकालना, किसी भी चीज का निष्कर्ष क्या होता है उसे निकालना। और कॉन्नोट मीन्स क्या होता है? भाव बताना, यानी किसी भी चीज का संकेत बताना। तो इम्प्लाई का क्या हो गया, इम्प्लाई का क्या हो गया आंसर? कॉन्नोट। कॉन्नोट मीन्स क्या होता है? संकेत देना, भाव बताना। चलिए दूसरा, विजिलेंट। विजिलेंट मीन्स क्या होता है?
चलिए, विजिलेंट मीन्स मतलब होता है सतर्क, चौकन्ना। तो यहाँ पे आप साइनो ढूंढ सकते हैं। स्मार्ट मीन्स तो आप स्मार्ट जानते हैं। इंटेलिजेंट मतलब बुद्धिमान, वॉचफुल मतलब क्या होता है, सतर्क होता है। और मैं आपको वैसे तो इसका आंसर वॉचफुल है क्योंकि विजिलेंट और वॉचफुल दोनों साइनो है एक दूसरे के। एम्बिशियस, एम्बिशियस मीन्स क्या होता है, महत्वाकांक्षी। क्या होता है, महत्वाकांक्षी। फोर्टिट्यूड, फोर्टिट्यूड मीन्स क्या होता है, धैर्य। किसी भी चीज मतलब कि आपका कितना धैर्य, आप में साहस कितनी है। तो यहाँ पे आपको ठीक देखने से पता चला होगा फोर्टिट्यूड से क्या हो जाएगा, करेज, मतलब कि आप में साहस कितनी है। तो आगे जाके आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है अब। तो आपके लिए मैं क्वेश्चन ढूंढ रही हूँ, वैसे सिंसियरिटी और आपको सपोर्ट पता होगा। आप प्रूडेंस का आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिखोगे, इसका हिंदी क्या होता है और इसके दो साइनों कम से कम लिखोगे आप। इसमें क्या ढूंढना है, अपोजिट ढूंढना है। अपोजिट मीन्स क्या होता है, एंटोनिम्स, यानी कि साइनो एंटो आप लोग छोटे छोटे शॉर्ट वर्ड्स में पढ़ते हो ना, तो वही अपोजिट का क्या हो गया, एंटो हो गया। तो एडल्ट्रेट, एडल्ट्रेट मीन्स क्या होता है, एडल्ट्रेट मतलब होता है किसी भी चीज में मिलावट करना, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, वैसे तो आपको आंसर देखने से पता चल रहा होगा कि प्यूरिफाई होगा, लेकिन चलिए आइए हम यहाँ पे जानते हैं। वॉश मीन्स क्या होता है, धोना। स्टेन मतलब क्या होता है, स्टेन बहुत ही अच्छा वर्ड है, धब्बा। क्या होता है, धब्बा। और कॉन्टिमिनेट मतलब क्या, कॉन्टिमिनेट मतलब क्या होता है, दूषित करना। आई होप कि आपको समझ में आओगे कि सबका वर्ड का अर्थ आपको पता चलेगा। देखिए साइनो एंटो ढूंढना बहुत ही ईजी होता है। एंटो में देखिए ये तीनों का सबका एक ही वर्ड है, लेकिन प्यूरिफाई इसमें क्या था, अलग था। तो एंटो ढूंढना ये थोड़ा साइनो ढूंढना थोड़ा मुश्किल वाला बात रहता है, बट एंटो आपको अगर वर्ड पावर अच्छे हैं तो आपको इसका मतलब नहीं भी जानते तो इससे आप सर्च कीजिए, क्योंकि स-, तीन वर्ड एक जैसे रहते हैं और एक वर्ड अलग रहते हैं। Vain, V A I N, vain, vain means क्या होता है, वेन मीन्स होता है व्यर्थ। तो यहाँ पे देखिए प्राउड मतलब घमंडी, इगोइस्टिक मतलब जो इसके पास ईगो है, कंसाइट मतलब उद्धत करना होता है, हम्बल मतलब क्या होता है, विनम्र। एक अलग वर्ड लिखा तो हम यहाँ से डायरेक्ट आंसर टिक करेंगे। चलिए फीबल मीन्स क्या होता है, देखिए कंसाइटेड मतलब एक, वैसे मैं आपको बता दूं उद्धत करना भी, और एक अभिमानी होता है यानी कि घमंडी। तो इन तीनों का वर्ड आप देख रहे हैं कि घमंडी ही, लेकिन एक हम्बल मीन्स क्या हो गया, विनम्र, तो वो उसका क्या हो गया, आंसर हो गया। फीबल, फीबल मीन्स होता है कमजोर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, वीक, वीक मतलब कमजोर, रिकेटी इसका ही मतलब कमजोर होता है, इनफर्म इसका भी मतलब क्या होता है, कमजोर ही होता है। तो रोबस्ट मीन्स क्या हो गया, मजबूत, तो इसका आंसर रोबस्ट होना चाहिए। चलिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे थोड़ा उल्टा लगता है, सेट हो गया है। यहाँ पे the lawyer has plenty of, क्या जो लॉयर होता है प्लेंटी ऑफ किसके साथ, लॉयर के साथ क्या आता है? एक बात है कि आपको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। लॉयर के साथ क्या आएगा, हमेशा क्लाइंट्स आएगा, तो यहाँ पे हम क्लाइंट्स मानेंगे। तो लॉयर क्या होता है, लॉयर किसके साथ प्लेंटी, जिसके साथ मात्रा रहता है उसके साथ हम क्या करते हैं, प्लेंटी, यानी कि प्रचुर मात्रा में हमेशा क्लाइंट के साथ, वो हमेशा अपना क्लाइंट ही तो खोजता रहता है। तो लॉयर के साथ हम यहाँ पे क्लाइंट का यूज करें। वैसे तो लॉयर के पास जो भी जाता है, सबसे पहली बात याद रख लो, उसको हम क्लाइंट कहते हैं। लॉयर के पास क्रिमिनल नहीं जाता है, क्रिमिनल क्या करता है, उसका केस लड़ता है। चलिए next question, I have brought the book it's dash Ravi said the assertively to all the boys of the present. क्या होगा, मी, my self, mine, mine, क्या होना चाहिए यहाँ पे आंसर? तो चलिए आपके माइंड में दिमाग तो यहाँ पे क्या है, उसकी बुक आपने पढ़ा होगा अगर प्रोनाउन, तो प्रोनाउन में इसका है योर सेल्फ, your self वगैरह आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पे ये रहता है। तो यहाँ पे क्या mine, Ravi, I have brought the it's mine, यानी कि वो जो बुक खरीदा वो क्या है, वो उसकी है। Ravi said the assertively the boy the present, जो रवि क्या है प्रेजेंट कर रहा है। चलिए next question, the project is good but there is dash missing to make excellent work to engineer commented. Something, everything, nothing, anything, क्या होना चाहिए? तो आई होप कि आपके माइंड में क्लिक कर गया होगा। तो हमेशा मैंने एक वीडियो में पढ़ाया था, लास्ट अपना जो लाइव क्लास लिया था उसमें पढ़ाया था कि something is better than nothing, यानी कि उसमें एवरीथिंग हो गया था मिस्टेक, लेकिन वहाँ पे something is better than every nothing होगा। तो यहीं पे बिल्कुल वही है, देयर इज समथिंग मिसिंग, यानी कि क्या है, कुछ तो कमी है, देयर इज समथिंग मिसिंग, तो यहाँ पे क्या होगा, समथिंग यहाँ पे आंसर होगा। चलिए 60, She thanked Vishal as she cloud reached the station on time dash his help with since in for, क्या होना चाहिए? चलिए आई होप कि आपके माइंड में आंसर क्लिक हुआ। तो हमेशा इसके साथ जो भी स्टेशन ऑन टाइम उसके साथ क्या हेल्प करने के लिए वो खड़ा रहता है, यानी कि with his help. Next question, my dash brother is called Arhan. जो मेरा जो ब्रदर है उसको हम लोग क्या कहते हैं, कौन सा ब्रदर, जैसे कि बड़ा ही ब्रदर होगा तो ओल्डर तो होगा नहीं, तो क्या हो जाएगा, एल्डर ब्रदर, जो हमारा बड़ा ब्रदर है, एल्डर, सीनियर नहीं, ओल्डर नहीं और ओल्डेस्ट भी नहीं, एल्डर ब्रदर जिसको हम क्या कहते हैं, अरहान कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, to beat in the air, इस फ्रेज का अर्थ होता है टू बीट, व्यर्थ का प्रयास करना। क्या होता है, व्यर्थ का प्रयास करना। तो यहाँ पे आपको हिंदी तो मैंने बता दी, तो पहला में ही आंसर दिख रहा है to make effort that they are the useless and और वेन, वेन मतलब ही व्यर्थ ही होता है। सी थ्रो, इसका मतलब क्या होता है, आपने अगर फ्रेज की वीडियो अच्छे से देखी होगी तो आपको सब पता होगा। वास्तविकता को समझना, जो हमारा वास्तविकता है उसे हम समझेंगे तो क्या होगा, टू डिटेक्ट ट्रू नेचर्स। ज्यादा पढ़ने की, बस आपको हिंदी इसका पता होना चाहिए। To give ears, to give ears means क्या होता है, डींग हाँकना, किसी भी चीज में होता है ना कि अपना बड़ाई खुद है, तो बोस्ट मीन्स क्या होता है? डींग हाँकना होता है। चलिए मैं आपके लिए छोटा सा एक टास्क दे रही हूँ। बोस्ट, हम्बल, इनहेल, एक्सेल, इन सबका आप हिंदी लिखोगे। एक cry in wilders, wild runs means क्या हो जाएगा? चलिए इसका आंसर मैं आपको बता दूं, आपके माइंड में तो आंसर, मैं आपको दस सेकंड का समय दूं ताकि आप आंसर खुद से जान सको। तो चलिए इसका आंसर होता है व्यर्थ की पुकार, किसी को बिना मतलब का बोलना। तो आपको वेन मैंने अभी पढ़ाया है, तो वेन जो दिखेगा व्यर्थ रहेगा, तो उसे हम क्या कर देंगे, वो आंसर हो जाएगा मेरा। लास्ट क्वेश्चन है टू रॉक द बोट, इसका मतलब होता है संतुलन को बिगाड़ कर परेशानी खत्म करना। क्या होगा? संतुलन को बिगाड़ कर परेशानी को खत्म करना। तो क्या हो जाएगा? टू अपसेट द बैलेंस. तो यहाँ पे यानी कि बैलेंस मतलब ही एक संतुलन होता है, against to rock the boat मतलब संतुलन, संतुलन किसका होता है? बैलेंस का ही होता है, बैलेंस मतलब ही संतुलन होता है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। तो अगर आया होगा तो आप हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और घंटी वाले छोटे से बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर सकते हैं। और चलिए मैं आपको एक छोटा सा और एक और चीज़ बताऊं, जैसे कि अगर आप हमें करंट अफेयर सुनना चाहते हैं या कोई और भी फ्रेज वगैरह सुनना चाहते हैं तो आती हूँ। सबसे पहले हम प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में आपको एक ऐप मिलेगा, खबरी स्टूडियो ऐप, ठीक है, ठीक है, ऑल इंडिया Khabri App यहाँ पे आप देख रहे होंगे, आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऐप मिलेगा। इस ऐप को क्या करोगे आप, मेरे में तो ऑलरेडी इंस्टॉल है, आप इस ऐप को क्या है इंस्टॉल करोगे, ठीक है। और इंस्टॉल होने पर ये कैसा दिखता है, चलिए आइए मैं आपको बता दूं। चलिए ये एक ऐप हुआ, इंस्टॉल्ड हो गया है, ये आप इंस्टॉल करोगे तो ऐसे आएगा। और यहाँ पे आप कैसे खोजोगे ये देखो, यहाँ पे आप लिखोगे एजुकेशनल पॉइंट, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, आप वहीं से लिख कर जाओगे एजुकेशनल पॉइंट। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक हज़ार सब्सक्राइबर है। उसके बाद आप इसको ऐसे खोलोगे, आप यहाँ पे देख सकते हो जितने यहाँ से आप Follow कर सकते हैं, घंटे वाले छोटे से बेल पर क्लिक कर सकते हो, आप डेली सुन सकते हो।
Good morning fans, welcome back my channel educational point. जैसा कि आप जानते हैं कि आज 30 अप्रैल और 30 अप्रैल से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं सबका इस ऑडियो में डिस्कस होगा।
तो यहाँ पे आप देख लिए,
सबसे पहली तो बहुत ही बड़ी खबर है कि एक अभिनेता जो थे वो नहीं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐसे ऐसे सुना, इसमें जितने भी करंट अफेयर वगैरह है, जो भी एसएससी, बैंकिंग और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, उन सबसे रिलेटेड आपको यहाँ पे सारे के सारे जानकारी मिल सकती है। तो आप हमारे चैनल को जल्दी से जल्दी Follow कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। जैसे आपने हमें यूट्यूब पे प्यार दिया है, वैसे यहाँ भी हमें उम्मीद करती हूँ कि आप हमें प्यार दोगे। तो चलिए इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। I hope कि आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हाँ छोटे से बेल आइकन वाले घंटी पर दबा दीजिए, और यहाँ भी और वहाँ भी। तो चलिए मैं आपसे विदा लेती हूँ।